अस्सलाम वालेकुम this is Naziya Katoch Jammu Kashmir national highway road. इस रोड में चाहे जितना भी एक्सपेंडिचर खर्च कर दिया जाए, इस रोड को कितनी बार रेनोवेट कर दिया जाए, इस रोड को मैकेडमाइज कर दिया जाए, चाहे जितना अमाउंट इस रोड की कंस्ट्रक्शन में लगा दिया जाए, एक चीज़ इस नेशनल हाईवे रोड में हम सभी को कॉमनली देखने को मिल जाएगी। हफ्ते में एक दो बार तो हम इस ट्रैफिक जाम की समस्या को फेस करते ही हैं। Traffic jam Jammu and Kashmir के इस नेशनल हाईवे रोड पर इतनी बार लगता है कि हमने, जब हम स्टूडेंट we were in school, तब से हम लोग ने आधी ज़िंदगी तो हमने ट्रैफिक जाम में ही गुजार दी है और आज भी कुछ खास चेंज जो है हमें नज़र नहीं आ रहा। आज भी वही सेम समस्या से हम सब जूझते हैं। ट्रैफिक जाम की वजह से हर कोई सफ़र करता है, be it patient, be it employees, be it students, be it labourers, हर किसी को ट्रैफिक जाम की वजह से परेशानी का सामना करना पड़ता है। आज यानी 12 मार्च और पिछले कल यानी 11 मार्च, दो दिन ऑलमोस्ट हमारा jammukashmir राष्ट्र मार्ग ब्लॉक रहा because of this traffic jam of course. पर सवाल यहाँ यह है कि आखिर कहाँ पर वी आर लैकिंग। इतने सारे एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, ट्रैफिक पुलिस की तरफ से इतने सारे efforts, collective efforts put in करने के बावजूद कहाँ पर कमी आ रही है कि बार बार ट्रैफिक जाम की समस्या जो है हमारे सामने आ जाती। हाँ, जो, जो नेचर की तरफ से जो परेशानी है, चाहे वो लैंड इरोजन हो, सॉरी ये कहीं पर रोड स्लाइड हो चुका हो या बारिश की वजह से कोई सारी ऐसी चीज़ें प्रॉब्लम जो है वो अगर सामने आती हैं तो कुछ हद तक हम एक्सेप्ट भी कर सकते हैं कि हाँ, ये नेचुरल डिज़ास्टर की वजह से जो है ट्रैफिक जाम है, तभी हम जो है इस ट्रैफिक जाम में स्टक हैं। व्हाट इफ़ ऐसी कोई अगर प्रॉब्लम ना आ रही हो, फिर भी हम इसको मैनेज नहीं कर पा रहे, ट्रैफिक को मैनेज नहीं कर पा रहे, रॉन्ग साइड गाड़ी चल रही है, कोई पूछने पूछ नहीं रहा, कहीं पर भी गाड़ी पार्क है, कोई पूछ नहीं रहा, एम्बुलेंसेस को रास्ता नहीं दिया जा रहा, कोई पूछ नहीं रहा। आखिर कहाँ पर और किसकी कमी है?
मैं सुनने वालों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि we as a citizen have some duties to follow, to fulfil, rules to follow. हमें उसको भी कंसिडर करना है। हम एडमिनिस्ट्रेशन पर रिलाई तो हो रहे हैं, पर एडमिनिस्ट्रेशन अगर फेल हो रही है to manage traffic, then we need to take the initiatives. हमें अपनी तरफ से कोशिश करनी है कि हमारी किसी गलती की वजह से एम्बुलेंस में पेशेंट सफ़र ना हो, तो हमें भी रिस्पॉन्सिबल बनना होगा। एडमिनिस्ट्रेशन से ये रिक्वेस्ट है कि आखिर कब तक ये जो ट्रैफिक जाम की जो इशू है वो हमारे jammukashmir के राष्ट्रमार्ग में हम सबको देखने मिलेगा। टूरिस्ट भी सफ़र होता है, ट्रांसपोर्टर सफ़र होते हैं, जो हमारे जम्मू एंड कश्मीर के जो कमोडिटीज़ ट्रांसपोर्ट होती हैं उसकी ट्रांसपोर्टेशन में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। ओवरऑल जो है ट्रैफिक जाम की वजह से हर कोई सफ़र हो रहा है। इसकी मैनेजमेंट ज़रूरी है और वो एडमिनिस्ट्रेशन के साथ साथ वी एज अ सिटीज़न हमको भी मद्देनज़र रखना है। मैं अपील करूंगी एडमिनिस्ट्रेशन से कि रूल्स जो हैं, ट्रैफिक रूल्स जो हैं वो प्रॉपरली फॉलो करवाए जाएं और सिटीज़न से भी अपील करूंगी हम सबको भी अपना, अपनी जो ड्यूटीज़ है वो निभानी है, हमें भी रिस्पॉन्सिबल बनना है। कोई भी पेशेंट हमारी वजह से सफ़र ना करे, कोई स्टूडेंट हमारी वजह से सफ़र ना करे, क्योंकि बहुत सारी बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट जो है एग्जामिनेशन सेंटर तक नहीं पहुंच पाता, एग्ज़ाम नहीं दे पाता, पेशेंट जो है वो हॉस्पिटल नहीं पहुंच पाता ट्रीटमेंट के लिए। किसी की ज़िंदगी और मौत का सवाल रहता है। आज भी कई सारी जगहों से ये, अ, खबर आ रही थी कि एम्बुलेंसेज में डेड बॉडीज़ के साथ चार चार घंटे तक एम-, एम्बुलेंस को वेट करना पड़ा। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो देखने की ज़रूरत है और इसका परमानेंट।